हेलो एवरीवन, तो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं ट्रिगोनमेट्रिक, और ये जो है यहाँ पे हम आपको आज जो लार्ज वैल्यू होता है उसको फाइंड करने में बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो आज हम आपको यूनिवर्सल मेथड बताएंगे जिससे आप किसी भी वैल्यू को फाइंड कर सकते हो। और ये जो वीडियो है वो किसके लिए यूजफुल है, अगर आप एक क्लास 11th 12th के स्टूडेंट हैं, अदरवाइज आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशंस कर रहे हैं लाइक JEE Main, NDA, उस टाइप के आपको कॉम्पिटिटिव में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ें माइंड में रखना बहुत ही मस्ट है। एक फॉर साइन, साइन मीन्स हम लोग क्या करेंगे, उसका साइन को चेंज करेंगे। साइन मीन्स पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, ये चीज़ें। एक साइन देखना है और एक देखना है आपको फंक्शंस की फंक्शंस चेंज होगा या नहीं होगा। ये दो चीजें आपको माइंड में रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्वाड्रेंट समझ लेते हैं। तो यहाँ पे होता है चार quadrant, first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट। यहाँ पे हम लोग एक सेंटेंस यूज करते हैं, ऑल स्टूडेंट टू कॉलेज। क्यों ये सेंटेंस यूज करते हैं? तो देखो बेसिकली ना हर एक क्वाड्रेंट में कुछ ट्रिगोनमेट्रिक फंक्शंस पॉजिटिव होते हैं, कुछ नेगेटिव होते हैं, तो इसलिए आपको ये सेंटेंस याद रखना है। ऑल मींस फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका सारा जो ट्रिगोनमेट्रिक फंक्शंस है वो पॉजिटिव होगा। अब आपको पता कैसे चलेगा कि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, अभी बता रहे हैं आगे। सेकेंड क्वाड्रेंट में आपका साइन और कॉस एक्स पॉजिटिव होता है, बाकी रिमेनिंग फंक्शंस नेगेटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में टी फोर टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, रिमेनिंग फंक्शंस नेगेटिव होता है। और लास्ट में सी फोर कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, रिमेनिंग नेगेटिव होता है। एक ये चीज हो गया। दूसरा आपका हो गया कि ये फंक्शन चेंज होगा। ये कब चेंज होगा, यहाँ पे हम लोग एक रूल लेते हैं ऑड इवन का, ऑड एंड इवन। अगर ऑड आएगा तो चेंज होगा, इवन होगा तो चेंज नहीं होगा फंक्शन। अब यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे साइन के साथ कॉस एक्स है यहाँ पे क्वाड्रेंट में, बट यहाँ जो है वो साइन किस में चेंज होता है, कॉस में। तो ये चीजें कंफ्यूज ना हो, इसलिए आप ध्यान रखें, ठीक है। अब देखो यहां से यहां तक का वैल्यू होता कितना है, 90 डिग्री। यहां से यहां तक का वैल्यू 180 डिग्री, यहां से यहां तक का वैल्यू आपका 270 डिग्री और यहां से यहां तक का वैल्यू 360 डिग्री। अब देखो अगर कहीं पे आपका 90 माइनस थीटा होगा, 90 माइनस समथिंग होगा तो वो किस क्वाड्रेंट में आएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। समझ आ रहा है कि कैसे आपको पता चलेगा कि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है या नहीं। तो 90 माइनस समथिंग मीन्स 90 तो यहां तक है, ये लाइन 90 का है और ये लाइन आपका 90 का है, तो उसमें कुछ कम कर देंगे, लेस कर देंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और 90 प्लस थीटा किस में आ जाएगा आपका, सेकेंड क्वाड्रेंट में, नो प्रॉब्लम। फिर आते हैं हम लोग 180 पे। 180 माइनस थीटा अगर कर दे तो वो रहेगा सेकेंड क्वाड्रेंट में, ये आपका 180 का लाइन है, तो यहां से कुछ कम रखेंगे तो second quadrant, but 180 plus something कर देंगे तो कहां पे चला जाएगा ये, थर्ड क्वाड्रेंट में।
समझ आया? अब ये जो लाइन है आपका, ये कौन सा लाइन है, 270 का। अब 270 से अगर कुछ माइनस रखेंगे, 270 माइनस समथिंग, तो वो तो थर्ड क्वाड्रेंट में रहेगा, बट 270 प्लस समथिंग कर देंगे तो कहाँ चला जाएगा वो, फोर्थ क्वाड्रेंट में। सिमिलरली ये जो लाइन है इसको आप 360 का लाइन अगर बोलते हो तो 360 माइनस थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट और 360 प्लस थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट है। ये समझ आ गया कि कौन सा एंगल किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा। अब हम लोग सबसे फर्स्ट फाइंड करते हैं sin120 का वैल्यू। कैसे, देखो सबसे पहले हम लोग लिखे sin120 डिग्री। अब इस 120 को ना हम लोग थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे और हम लोग इसको लिख लेंगे sin 90 into one plus thirty लिख सकते हैं, 90 इंटू वन नाइन्टी प्लस थर्टी, 120 ही तो हुआ, नो प्रॉब्लम। अब सबसे पहले आप देखो कि ये 90 इंटू वन, देखो 90 आपका इसमें रहेगा, ठीक है, यहां से यहां तक अगर आप आओगे तो ये आपका हो गया 90 और प्लस समथिंग है, 90 प्लस समथिंग कहां पे आ गया, सेकेंड क्वाड्रेंट में, और सेकेंड क्वाड्रेंट में आपका साइन होता क्या है, पॉजिटिव होता है। यहाँ पे देख लो साइन सेकेंड क्वाड्रेंट में और cos x पॉजिटिव होता है। तो सबसे पहले ही आपको साइन डिसाइड कर लेना है कि नेगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा। अब हम बात करते हैं कि फंक्शन चेंज होगा या नहीं होगा, ये देखना है आपको। तो ये जो यहाँ पे दिख रहा है ये क्या है आपका, ऑड, और ऑड है इट मीन्स क्या बताए थे कि ऑड में चेंज होगा, तो साइन जो है वो किस में चेंज हो जाएगा, कॉस में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिखोगे कॉस और यहाँ पे लिख दोगे 30 डिग्री, और cos 30 डिग्री का वैल्यू होता कितना है, जितना sin 60 का होता है, और sin 60 का होता है रूट थ्री बाय टू, तो cos 30 का भी होगा रूट थ्री बाई टू। समझ आया आपको? तो ऐसे करके आप जो लार्ज वैल्यू है उसको आप सॉल्व कर सकते हो। अगर हम यहाँ पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं टेन वन ट्वेंटी का। टेन वन ट्वेंटी का अगर आप फाइंड करोगे, tan one twenty, tan one twenty को आप लिखोगे क्या, सबसे पहले tan one twenty into one plus thirty, no problem जी। अब यहाँ पे सबसे पहले तो देखो कि ये वन नाइन्टी इंटू वन लिखोगे, यहाँ पे ninety into one plus thirty. अब ये नाइन्टी प्लस समथिंग किस में आएगा, first quadrant, sorry second quadrant में, और सेकेंड क्वाड्रेंट में टेन क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो सबसे पहले तो आपको, आपको यहाँ नेगेटिव डाल देना है। अब यहाँ पे ये जो नंबर है वन, वो क्या है, ऑड, और ऑड है मीन्स फंक्शन चेंज होगा, और फंक्शन चेंज होगा मीन्स टेन किस में चेंज हो जाएगा, cot में। तो आप यहाँ लिखोगे cot और ये थर्टी। अब cot थर्टी का वैल्यू होता कितना है, ये होता है आपका रूट थ्री, तो cot थर्टी का भी कितना हो जाएगा, रूट थ्री। तो बाकी यहाँ पे जो फंक्शंस और गिवन है उसका आप वैल्यू फाइंड करके कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। अब देखते हैं, आपको कुछ आगे बताते हैं कि यहाँ पे हम लोग लिए हैं sine 300, cos 420, tan 150, cot 300, sec 420 and cos x 150। सबसे पहले हम आपको एक बता देते हैं sin 300।
sin300। अब sin 300 को आप लिख क्या सकते हो, आप लिख सकते हो sin 90 into three two seventy plus, uh, thirty, तो 300 हो गया ना। अब देखो सबसे पहले आपको क्या चेंज चेक करना कि साइन क्या होगा। तो देखो 90 इन मीन्स 300 किस क्वाड्रेंट में जाने वाला है, 270 प्लस समथिंग है, तो ये किसमें आ जाएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। देखो 90 इंटू थ्री, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं 190, 290, 390 प्लस समथिंग मीन्स फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन क्या होगा, साइन हो जाएगा नेगेटिव, क्योंकि यहाँ cos और sec ही केवल पॉजिटिव होता है, तो पहले आपको यहाँ नेगेटिव साइन डाल देना है। उसके बाद अब यहाँ पे जो 3 है ये ऑड है, और ऑड होने के रीजन से साइन जो है वो चेंज हो जाएगा किसमें, cos में। लिखो cos 30 डिग्री, और cos 30, cos 30 means sin 60 का वैल्यू, तो sin 60 का वैल्यू होता कितना है, रूट थ्री बाई टू। आप इसको ऐसे फाइंड कर सकते हैं। रिमेनिंग वैल्यू भी आप ऐसे ही सिमिलरली फाइंड करके चेक जरूर करना और आंसर को कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताना। नेक्स्ट वैल्यू अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम कुछ और बड़ा वैल्यू लिए हैं, sin 750, cos 900, 10 और 1485, ये सब सारा वैल्यू लिए। अगेन यहाँ पे इस बार हम कौन सा बता रहे हैं आपको, कॉट 750 का, देख लो कॉट 750। अब इसको आप क्या कर सकते हो, इसको आप लिखो कॉट 90 इंटू कितने टाइम्स में आप कर सकते हैं, नाइन एट चार सेवेंटी टू, तो 72 मीन्स 720 प्लस 30। इसको आप एक और मेथड से भी बना सकते हो, बट वो मेथड है ना हर एक जगह पे एप्लीकेबल नहीं हो पाता, इसलिए हम आपको नहीं बता रहे हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले तो ये 90 इंटू एट टाइम्स रन करना है। देखो 1 टाइम्स, 2 टाइम्स, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स, फिर 1 टाइम्स, 2 टाइम्स, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स, 8 टाइम्स में वो कहाँ पे रहेगा, इस लाइन पे रहेगा। उसके बाद प्लस समथिंग और है, मीन्स ये प्लस समथिंग मीन्स किसमें आ जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सारा फंक्शंस क्या है, पॉजिटिव ही होता है, साइन तो पॉजिटिव आ गया। अब ये 8 जो है वो 8 क्या है एक्चुअल में, इवन नंबर, और इवन नंबर है मीन्स नो चेंज, तो कॉट जो है वो कॉट ही रहेगा और कॉट 30, और कॉट 30 का वैल्यू टेन सिक्सटी का जितना होता है उतना ही होता है। अब टेन सिक्सटी का कितना होता है, टेन सिक्सटी का होता है रूट थ्री, तो इसका हो जाएगा रूट थ्री। एक आप ऐसे बना सकते हैं, दूसरा आप ऐसे बना सकते हैं इसी क्वेश्चंस को, मीन्स जो हम 90 इंटू समथिंग कर रहे हैं ना, उसके जगह पे आप क्या कर सकते हैं, 360 इंटू समथिंग। देख लो कॉट Three sixty into two plus thirty. आप थ्री सिक्सटी इंटू टू करोगे तो सेवन ट्वेंटी हो जाएगा, प्लस थर्टी करोगे तो सेवन फिफ्टी आपका हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप 360 लिख दिए ना तो आपका फंक्शन जो है वो कभी भी चेंज नहीं होगा। 360 वाले में फंक्शन चेंज होगा ही नहीं, तो केवल आपको साइन चेक करना है। समझ आया कि 360 से प्लस समथिंग है, 360 से माइनस है। अगर प्लस रहेगा तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, माइनस रहेगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में। यही केवल साइन चेक करना है। फंक्शन कभी भी 360 वाले में चेंज ही नहीं होगा, उस टाइम आपको ऑड इवन नहीं देखना है। बट प्रॉब्लम ये है कि हमेशा 360 के बाद यहाँ जो नंबर है, जो 30 बच रहा है, कभी-कभी वो ऐसा होगा कि आपका मे बी 120, 135 उतना बच जाए, उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम होगा। इसलिए हम 90 वाला बताते हैं तो वो ज़्यादा इजी होता है। अब यहाँ पे देखो आप इसको क्या लिखते, कॉट। देखो 360 इंटू टू, तो 360 पूरा एक बार रन किए, फिर 360 यहाँ आ गया प्लस समथिंग, फर्स्ट ही क्वाड्रेंट में आया, तो ये कॉट 30 और कॉट 30 का वैल्यू कितना था, रूट थ्री। तो आप ऐसे भी बना सकते, बट ये हर एक क्वेश्चंस में आपको मैं भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा माइंड लगाना पड़ सकता है। आगे हम लोग देखते हैं तो आगे और भी कुछ वैल्यू है, बट इस बार हमने कुछ नेगेटिव वैल्यू ली है कि नेगेटिव वैल्यू अगर है तो आप उसको कैसे निकाल सकते हैं। मीन्स अगर यहाँ पे है साइन माइनस वन ट्वेंटी, तो माइनस वन ट्वेंटी का आप वैल्यू कैसे निकालोगे। देखो यहाँ पे आपको क्या करना है बेसिकली, अब यहाँ पे आपको क्या देखना है कि अगर cos और sec के साथ अगर माइनस थीटा होगा तो वो प्लस हो जाएगा, बट रिमेनिंग फंक्शंस के साथ अगर माइनस थीटा होगा तो कहाँ जाएगा, बाहर, माइनस sin120 degree. ये समझ आया कि साइन और cos एक्स, सॉरी cos और sec के साथ अगर माइनस थीटा होता तो बाहर ये माइनस जो है वो नहीं आता, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाता है माइनस थीटा, जो कि माइनस फोर्थ क्वाड्रेंट में sec और cos पॉजिटिव होता है, इसलिए उसमें माइनस बाहर नहीं आता है। तो अब यहाँ पे जैसे आप एज यूजुअल फाइंड करते हो वैसे फाइंड करो साइन, इसको 90 इंटू वन प्लस थर्टी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो ये तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, तो ये पहले से नेगेटिव है, वो नेगेटिव वाला हम लोग रहने देते हैं। अब यहाँ पे ये वन जो है वो क्या है, ऑड, और ऑड में हम क्या बताएं, function change, function change mean sine किसमें, cos में, तो cos में, और cos थर्टी, और cos थर्टी का वैल्यू कितना होता है, जितना sin सिक्सटी का होता है, sin सिक्सटी का कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा, minus root three by two. समझ में आया? तो ऐसे करके आप ये जितने भी नेगेटिव वैल्यू है उसका भी आप सारा चीज़ें फाइंड कर सकते हो। तो I hope ये सारा चीज़ें आपको समझ में आया होगा, बट अभी भी कोई डाउट है आप कमेंट कर देना, हम कमेंट में आपको रिप्लाई दे देंगे। और आपको किस टॉपिक्स पे और वीडियो चाहिए, जहां पे आपको डाउट होता है, जहां पे आपको समझने में प्रॉब्लम होता है, तो कमेंट करो यार, हम आपके लिए उस टॉपिक्स पे वीडियो लाएंगे। और हाँ, चैनल पे न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब करके और बेल आइकन भी प्रेस कर लो, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो ऐसे ही मिल सके सबसे पहले। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।